चलो स्टार्ट करें। आज अपन एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है Amalgamation of कंपनीज। चैप्टर का नाम क्या है? Amalgamation of companies. देखो, इस चैप्टर को स्टार्ट करने के पहले इस चैप्टर के बारे में जान लो कि यह है क्या। ये चैप्टर आप लोगों के कॉर्पोरेट अकाउंट के यूनिट नंबर फोर में आता है। चैप्टर किसमें आता है? कॉर्पोरेट अकाउंट के यूनिट नंबर फोर में। इसके ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगा इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। इसके ऑप्शन में आपको क्या देखने को मिलेगा? इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। और दोनों ही चैप्टर बोला जाए तो जर्नल एंट्री वाला क्वेश्चन है, जर्नल एंट्री वाला चैप्टर है। मतलब यहाँ पर भी आपको बहुत सारी जर्नल एंट्री देखने को मिलेगी और उस चैप्टर में भी जर्नल एंट्री देखने को मिलेगी। लेकिन एक फर्क है, अभी हम इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन पढ़ नहीं रहे ना, इसलिए उस चैप्टर के बारे में मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं। Amalgamation of कंपनी वाले चैप्टर में देखा गया है कि कभी-कभी इसमें फ्रीक्वेंटली थ्योरी क्वेश्चन ज्यादा पूछता है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का आ जाता है और इसका क्या पूछेगा? थ्योरी। तो इस, इस चैप्टर के ग्रुप में है ना, एक आपको प्रैक्टिकल मिलेगा और एक थ्योरी मिलेगा। मेरा बोलने का मतलब यह है, यूनिट नंबर फोर में आपको दो चैप्टर मिलेंगे, एक मिलेगा एमलगमेशन और दूसरा इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। तो आप लोग अपनी सेफ्टी के लिए कोई भी एक चैप्टर को अच्छे से कर लो, प्रैक्टिकल भी उसी का अच्छे से करके जाओ और थ्योरी भी उसी की करके जाओ। तो प्रैक्टिकल आएगा तो प्रैक्टिकल बना लेना, थ्योरी आएगी तो थ्योरी बना लेना, या फिर करके जाना है तो दोनों का प्रैक्टिकल करके जाओ, या करके जाना है तो दोनों की थ्योरी करके जाओ। ये प्लानिंग बता रहा हूं आपको, जो सूट करे। और थ्योरी में आएगा क्या? एमलगमेशन जो कर रहे हैं ना, एमलगमेशन की journal entries as it is theory में पूछ लेगा आपसे, एज it is theory. ये एंट्री, ये जितनी भी एंट्री मैंने एक्स्ट्रा लिखवाया है ना, मेरे को शौक नहीं था लिखवाने का। ये जो है ना एंट्री लिखवाने का मेरे को शौक नहीं है। ये लिखवाने के पीछे मकसद ये है मेरा कि मान लो पेपर में थ्योरी क्वेश्चन आ जाता है तो कम से कम एंट्री याद करके जाना और लिख कर आ जाना। जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना, इसमें से लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट बोल सकते हो, फोर्टी परसेंट एंट्री काम आएगी बस। बहुत सारी एंट्रियां ऐसी है जो काम की नहीं है। लिखवाने के पीछे पर्पस क्या है? थ्योरी क्वेश्चंस आप लोग सॉल्व कर पाओ, क्योंकि थ्योरी जब आएगा तो पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है, उसमें आपको फिर एंट्रियां पूरी दिखानी पड़ेगी। लेकिन प्रैक्टिकल में इसकी चालीस परसेंट एंट्री बस काम आएगी, बाकी की साठ परसेंट एंट्री बेकार है। क्लियर है मेरी बात? तो ये चैप्टर थ्योरिटिकली भी इंपॉर्टेंट है और प्रैक्टिकली भी इंपॉर्टेंट है। वैसे ही मैंने फाइनल अकाउंट चैप्टर में भी बोला था, फाइनल अकाउंट में भी आपको क्या देखने को मिलेगा? फॉर्मेट याद रखो और उसका प्रैक्टिकल कर लो, तो उसके साथ वाला एक करने का जरूरत नहीं है लिक्विडेशन। क्लियर है? देखो Amalgamation of कंपनीज, तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने के पहले सबसे पहला सवाल एमलगमेशन, हिंदी में इसको बोलते हैं एकीकरण। क्या होता है एमलगमेशन का मतलब? एमलगमेशन आपको दो टाइप का देखने को मिलेगा। एक देखने को मिलेगा in the nature of merger, और दूसरा देखने को मिलेगा in the nature of purchase. Mobile silent कर लो भाई। In the nature of merger और in the nature of purchase. Amalgamation आपको दो टाइप का देखने को मिलेगा, in the nature of merger और दूसरा in the nature of purchase. अब मर्जर और परचेस में क्या फर्क है? मर्जर मतलब क्या होता है, मान लो कंपनी ए है और कंपनी बी है, दोनों मिल गए और इन लोग कौन सी कंपनी बना दी, एक नई कंपनी बना दी सी। मतलब कोई एक दूसरे को खरीद नहीं रहे, दोनों आपस में मिल गए, तो उसको हम क्या बोलेंगे, in the nature of merger. और एक नई कंपनी बन गई सी, या ए बी लिमिटेड बोल सकते हो, जो भी वो क्वेश्चन में दिया रहता है नाम। दो कंपनी मिलके एक नई कंपनी बन गई। और in the nature of purchase में आपको एक मिलेगी कंपनी ए और एक मिलेगी कंपनी बी, एक मिलेगी कंपनी ए और दूसरी मिलेगी कंपनी बी। यहाँ पर एक कंपनी दूसरी कंपनी को क्या कर लेगी, खरीद लेगी, परचेस कर लेगी। और परचेस करने के बाद ये वाली कंपनी जो है जाके इसमें क्या हो जाएगी, मिल जाए। ये भी तो एक प्रकार दो कंपनियों का मिलन है। यहाँ पर भी दो कंपनियाँ मिल रही है और वहाँ पर भी दो कंपनियाँ मिल रही है, लेकिन यहाँ पर दो कंपनी मिलकर तीसरी कंपनी बन रही है, वहाँ पे एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद ले रही है। यहाँ पर दो कंपनी जब मिल रही है और तीसरी बन रही है तो ये दोनों का एग्जिस्टेंस खत्म हो जाता है, दोनों का एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा और इसका एग्जिस्टेंस चालू हो जाएगा। और लेकिन परचेस में आप अगर देखोगे तो यहाँ पर ये कंपनी तो जिंदा रहेगी, एक कंपनी बंद होके इसमें जाके मिल जाएगी। ठीक है, ये फर्क है दोनों में। अब ये दोनों कंपनियाँ यहाँ पर बंद होके ये कंपनी बन रही है, यहाँ पर दोनों कंपनियों का एग्जिस्टेंस खत्म हो रहा है और यहाँ पर कंपनियों का एग्जिस्टेंस एक का जिंदा रहेगा और एक का खत्म हो जाएगा। अब सुनना, जो कंपनियाँ जाके मिल रही है, कौन सी कंपनी जाके मिल रही है, यहाँ पर ए और बी जाके कहाँ मिल जाएँगे, सी में। तो जो कंपनियाँ जाके मिल रहे हैं ना, उनको बोलते हैं ट्रांसफरर कंपनी। इनको क्या बोलेंगे, ट्रांसफरर कंपनी, ट्रांसफरर। तो मैं ट्रांसफरर कंपनी को हमेशा एक वर्ड दूँगा, टी आर कंपनी, मतलब ट्रांसफरर कंपनी। और जिसमें जाके मिल रहे हैं, जिसमें जाके मिल रहे हैं उसको बोलेंगे transferee company. Transferee company, transferee company मतलब टी डबल ई मतलब शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए। तो जर्नल एंट्री जब देखा, जब आप लोगों को समझाऊँगा ना तो जगह जगह आपको टी डबल ई और टी आर ऐसा देखने को मिलेगा। तो टी आर मतलब ट्रांसफरर और टी डबल ई मतलब ट्रांसफरी कंपनी। यहाँ पर ये एक कंपनी है और ये बी कंपनी है। तो यहाँ पर ए मान लो बी को परचेस कर ले रही है, तो यहाँ पर ये ट्रांसफरी कंपनी कौन सी होगी? टी डबल ई कंपनी। और ये जो बिक रही है उसको क्या बोलेंगे? मतलब टी आर कंपनी। आई बात समझ में? तो आप लोग इस तरीके से याद रखना। अब आप लोगों को जब क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए बोलेगा ना, तो कभी-कभी बोलेगा कि ट्रांसफरर कंपनी की बुक्स में एंट्री करके बताओ, कभी-कभी बोलेगा ट्रांसफरी कंपनी की बुक्स में एंट्री करके बताओ, और कभी-कभी दोनों में पूछ देगा। तो इसके बुक्स में अलग एंट्री होती है, क्योंकि ट्रांसफरर क्या होता है? बेचने वाला, कंपनी जो बेच रहे, बेच रहे मतलब उनकी कंपनी अब बंद हो रही है, जाके मिल जाएगी। तो इनकी एसेट्स और इनकी लाइबिलिटी तो जा रही है इनके हाथ से, तो इनकी बुक्स ऑफ अकाउंट को क्या करना पड़ता है? क्लोज करना पड़ता है। इनकी बुक्स ऑफ अकाउंट को क्या करना पड़ेगा? क्लोज। किसकी कंपनी की, किसकी बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज होती है? ट्रांसफरर। वैसे यहाँ पर ट्रांसफरर कंपनी कौन सी है? ये। तो इसकी बुक्स ऑफ अकाउंट को क्या करना पड़ेगा? क्लोज, बंद करना पड़ेगा। अब बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करेंगे तो क्या करना पड़ेगा देखेंगे आगे, एंट्रियाँ करनी पड़ती है उसके लिए। और जब क्वेश्चन में बोलेगा कि ट्रांसफरी कंपनी के बुक्स में एंट्री करनी है, तो ट्रांसफरी कंपनी जब एंट्री करती है तो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में सामने वाली कंपनी की क्या करेगी? एसेट और लाइबिलिटी को स्वीकार करने की, मतलब एक्सेप्ट करने की एंट्री मारेगी। आई बात समझ में? ट्रांसफरी मारेगी। एक सिंपल सी बात है, एक ट्रांसफरर कंपनी अगर है, उसको अपनी बिजनेस को बंद करना है, तो एसेट्स को क्या करेगी वो? चलो एक सिंपल सी बात बता रहा हूं, मान लो आपका एक बिजनेस है, आपने अपने बिजनेस के लिए फर्नीचर खरीदा, तो एंट्री क्या करोगे? दस हजार का आपने फर्नीचर खरीदा, तो आपने, आप क्या एंट्री करोगे बोलो? फर्नीचर खरीदने की एंट्री क्या करोगे? Furniture account debit to cash या बैंक, दस हजार, दस हजार। आपने यहाँ पर एसेट को डेबिट क्यों किया?
क्योंकि आपके बिज़नेस में फर्नीचर आ रहा है। डेबिट करने का दो दो, इसको दो चश्मे से आप देख सकते हो। फर्नीचर आ रहा है इसलिए आपने डेबिट किया। आपने डेबिट किया मतलब आपने फर्नीचर अकाउंट खोला। डेबिट किया मतलब आपने फर्नीचर अकाउंट खोला। अब मान लो फ्यूचर में जब आप बिज़नेस बेचोगे तो ये फर्नीचर आपका चला जाएगा बिज़नेस से। तो आप फर्नीचर को क्या करोगे? अब आपको फर्नीचर अकाउंट बंद करना है तो फर्नीचर अकाउंट क्या करोगे? फर्नीचर अकाउंट को क्रेडिट करोगे। हाँ तो जब भी आप क्वेश्चन चेक करोगे ना, क्वेश्चन बोल तो जर्नल एंट्री जब भी करोगे तो जो फर्म बंद हो रही है मतलब कौन सी फर्म बंद हो रही है? ट्रांसफरर कंपनी। तो इसकी जब बुक्स ऑफ़ अकाउंट को क्लोज करोगे ना तो जितनी भी एसेट्स है, सब आपको क्रेडिट करते हुए दिखेगी। बंद हो रहा है अकाउंट। अकाउंट बंद होना मतलब बेचना हमारे बुक से निकल रही है वो, है ना? और ये बंदा इसके बिज़नेस में यहाँ से एसेट निकल के यहाँ जा रही है मतलब ये खरीद रहा है तो ये डेबिट मारेगा। हाँ अब लाइबिलिटी के लिए जस्ट उल्टा काम करेंगे। अगर आप बैंक से लोन लोगे, बैंक से लोन लोगे तो क्या एंट्री मारोगे? Bank account debit to bank loan. Liability credit nature की होती है तो जैसे ही बैंक से लोन लिए तो बैंक वाले ने आपको पैसा दिया और आपके एक लाइबिलिटी क्रिएट हो गई, क्या नाम से? बैंक लोन के नाम से। अब आप अब आप जैसे ही मतलब इसका मतलब क्या हुआ? लाइबिलिटी बैंक लोन आया, लाइबिलिटी बढ़ी तो आपने बैंक लोन के नाम से खाता खोल दिया। तो लाइबिलिटी का जब भी खाता खुलता है तो उसको क्या करते हैं हम? क्रेडिट करते हैं। अब इसके खाते को बंद करना पड़ेगा, जब आपको फर्म खरीद लेगी तो बैंक लोन के अकाउंट को बंद करना पड़ेगा, तो इसको बंद कैसे करोगे? बैंक लोन को क्या करोगे? डेबिट करोगे। मेरा बोलने का मतलब है बुक्स ऑफ़ अकाउंट को जब हम क्लोज करते हैं ना, जब हम बुक्स ऑफ़ अकाउंट को या अकाउंट की बुक्स को हम क्लोज करते हैं तो उस समय एसेट्स को क्या किया जाता है? क्रेडिट और लाइबिलिटी को क्या किया जाता है? डेबिट। इससे अकाउंट्स की बुक क्या हो जाती है? क्लोज हो जाती है। अगर अकाउंट की बुक को ओपन करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? अपोजिट। एसेट को डेबिट करते हैं और लाइबिलिटी को क्रेडिट करेंगे। ठीक है, ये सब एंट्रियों में दिखेगा। मैं पीछे के लॉजिक्स बता रहा हूँ, जिससे आप लोगों को एंट्री अगर याद भी नहीं आएगी तो भी आप लोग कर सकते हो। तो Amalgamation का कॉन्सेप्ट समझ में आया कि ये चैप्टर में हमको पढ़ना अल्टीमेटली क्या है? और आज के डेट में ये है ना बड़े बड़े बिज़नेस में, ये हमारे चैप्टर में क्यों है पहले ये बताओ। आप लोग अभी बी कॉम कर रहे हो ना तो आपके सिलेबस में है। जब आप लोग सीए या कोई बड़ा कोर्स करोगे तो उसमें भी ये चैप्टर आपको देखने को मिलेगा। तो ये चैप्टर हमारे सिलेबस में क्यों है?
क्यों है हमारे सिलेबस में? ये इसलिए है क्योंकि आप लोगों को आपका जो सिलेबस है ना, किराना दुकान का अकाउंटिंग करना नहीं सिखाता। आपका सिलेबस आपको बड़े लेवल की अकाउंटिंग, कल को आप अगर बड़े लेवल पर जाके अकाउंटिंग कर रहे हो या कुछ ऐसे जगह पर पहुँच गए जहाँ पे आपको अकाउंटिंग करेगी, जहाँ पे कंपनी लेवल का काम हो रहा है, तो वहाँ पे ये सारी सिचुएशन से आपको डील करना पड़ेगा। तो उस लेवल की अकाउंटिंग आपको आनी चाहिए। आ रही बात समझ में? तो एमलगमेशन मतलब कंपनी लेवल की अकाउंटिंग आपको सिखाई जा रही है, लेकिन यहाँ पर बी कॉम है तो उतना ज्यादा लोड नहीं लेना है, सिंपल है, ज्यादा कुछ है नहीं। तो एमलगमेशन दो टाइप का होता है, in the nature of purchase और in the nature of merger. Merger मतलब दो कंपनियाँ मिलकर एक कंपनी नई बना लेगी और यहाँ पर एक कंपनी दूसरे कंपनी को टेक ओवर कर लेगी या खरीद लेगी। ठीक है। अब जो कंपनियाँ बंद हो रही है उसको हम क्या बोलते हैं? ट्रांसफरर कंपनी। और जो कंपनी खरीद रही है दूसरी कंपनी को या मिल जा रही है उसको ट्रांसफरी कंपनी। तो यहाँ पर ट्रांसफरी कंपनी कौन है और ट्रांसफरर? जो खरीद रही किसी और को ट्रांसफरर, और जो बिक रही है उसको क्या बोलेंगे? ट्रांसफरी। ठीक है, जो खरीद रही है उसको ट्रांसफरी और जो बिक रही है उसको ट्रांसफरर। तो आपको अकाउंटिंग करने के लिए बोला जाएगा ना, तो in the books of transferee बोलेगा और in the books of transferor. अब आपको क्वेश्चन में एक चीज और बोलेगा, एक चीज और बोलेगा बनाने के लिए, बैलेंस शीट बनाकर बताओ ऑफ न्यू कंपनी या फिर ट्रांसफरर कंपनी। जो कंपनी बच गई आखिरी में, मर्जर के केस में कौन सी कंपनी बचेगी? ये दोनों कंपनी तो खत्म हो जाएगी, ये कंपनी आ गई, तो आपको इस मर्जर के केस में इसकी कम, इसकी बैलेंस शीट बना के दिखानी पड़ेगी। मतलब इसकी एसेट और इसकी एसेट को जोड़ जोड़ के, इसकी लायबिलिटी और इसकी लायबिलिटी को जोड़ जोड़ के इसकी बैलेंस शीट दिखानी पड़ेगी। और बैलेंस शीट कौन सी वाली? वही वाला फॉर्मेट जो मैं आप लोगों को इसके जस्ट पहले वाले चैप्टर में सिखाया हूँ।
एसओपीएल वाला।
एसओपीएल तो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट लॉस हो गया, उसके साथ में जो बैलेंस शीट नहीं था इक्विटी एंड लायबिलिटी वाला, उसी फॉर्मेट में ही बैलेंस शीट बनानी है आप लोगों को। इसलिए वो चैप्टर कराने का मेरा पहले मकसद था कि फॉर्मेट से आप लोग वाकिफ हो जाओ कि उसके अंदर क्या क्या है। हाँ, अब लगभग लगभग जहाँ जहाँ पर अपन आएँगे ना तो वहाँ पे आपको फॉर्मेट देखने को मिलेगा वाला। ठीक है, अब यहाँ पर बताओ बैलेंस शीट किसकी बनेगी किसकी नहीं बनेगी। यहाँ पर ये तो कंपनी बंद हो रही है तो इसका धंधा बंद, इसकी हमेशा बैलेंस शीट जो बनेगी ट्रांसफरी कंपनी की बनेगी, ट्रांसफरी।
सर ये क्या जो बच गई।
और जब भी बनाओगे तो ट्रांसफरर कंपनी के एसेट्स और लायबिलिटी को मिलाकर बनाना है। ठीक है, चलो सबसे पहले journal entries in the books of transferee company. Journal entry in the books of transferee company, transferee company के बुक्स में जर्नल एंट्री। फिर आपको यहाँ पर देखने मिलेगा journal entry in the books of transferor company, transferor company और ट्रांसफरी कंपनी। जब आप ट्रांसफरी कंपनी के बुक्स में एंट्री करोगे, ट्रांसफरी, ट्रांसफरी कौन होता है? खरीदने वाला। ट्रांसफरी मतलब खरीदने वाला। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा in the nature of merger और in the nature of purchase. Transferee company को ही ज्यादा लोचा रहता है क्योंकि ये खरीद रहा है ना, और इसका बिजनेस चालू रहेगा, बंद नहीं हो रहा है, इसका बिजनेस चालू रहेगा। तो इसी के में है ना दो टोक मेथड दिखेगा आपको कि भाई तू नेचर ऑफ मर्जर वाला है कि नेचर ऑफ परचेस वाला है। जब आप ट्रांसफरी, ट्रांसफरर कंपनी की बात करोगे ना तो यहाँ पे कोई अलग अलग मेथड देखने को नहीं मिलेगा आपको। क्यों? क्योंकि इसका तो धंधा बंद हो रहा है ना भाई, इसके में सिर्फ बुक्स को बंद करो और खत्म करो कहानी, समझे मेरी बात को? तो यहाँ पर कोई ऐसे मेथड्स नहीं देखने को मिलेंगे। मेथड्स किसमें देखने को मिलेंगे आपको? उसके में, ट्रांसफरी के में। चलो एक बार अपन स्टार्ट करते ट्रांसफरर कंपनी से। तो पहला मैंने क्या बताया, क्लोजिंग एंट्रीज फॉर एसेट्स, उसके बाद क्लोजिंग एंट्रीज फॉर लायबिलिटीज, ये मिलेगा आपको, ठीक है। कुछ नहीं है, पूरा लॉजिकल है, एक एक चीज लाइन दिख रहा है, बस इतना सारा, कुछ नहीं है। जो कॉन्सेप्ट था मैंने ऑलरेडी बता दिया कि एसेट्स की बुक्स को क्लोज करोगे तो डेबिट करोगे कि क्रेडिट? आप बोलो ना, आप मेरे पूछ रहे हो। एसेट्स को बंद करोगे बुक्स को तो डेबिट करोगे कि क्रेडिट? क्रेडिट। और लायबिलिटी को बस वही आपको यहाँ दिखेगा। चलो, कभी-कभी क्या होता है कि एक फर्म जब बंद हो रही है और उसको नई फर्म टेक ओवर कर रही है, तो फर्म के पास कुछ-कुछ एसेट्स होती है और कुछ-कुछ लायबिलिटी होती है। तो कुछ एसेट्स को नई वाली कंपनी टेक ओवर करके ले जाती है और कुछ एसेट्स ऐसी होती है जिसको टेक ओवर नहीं करती, छोड़ देती, काम नहीं है, हम ये क्या करेंगे ले जाके, नहीं। कुछ एसेट्स ऐसी होती है जो नई फर्म टेक ओवर कर लेती है और कुछ एसेट ऐसी होती है जिसको नई फर्म टेक ओवर नहीं करती। चलो देखते हैं। Closing entries for assets. When real assets are taken over by, sorry, at book value.
When real assets are taken over at book value, entry क्या करोगे? Realisation account debit to sundry asset. देखो एसेट अकाउंट क्रेडिट हुआ, एसेट अकाउंट क्या हुआ? क्रेडिट हुआ। कोई कोई एसेट जो है टेक ऑन, टेकन ओवर नहीं होती है, नया फर्म नहीं खरीद रहा है उसको, तो यहाँ पर भी देखो एसेट को क्रेडिट किए हैं, अब टेक ओवर नहीं करेंगे, धंधा बंद हो रहा है, उसको रख के क्या करोगे, बेचोगे नहीं बेचोगे आप? तो यहाँ पर क्या डेबिट करोगे? कैश। मतलब जो एसेट को नया फर्म खरीद के ले जा रहा है तो उसको अपन क्या रखेंगे? रियलाइजेशन अकाउंट में डालेंगे सन्ड्री एसेट्स के नाम से। और जो एसेट को नया फर्म नहीं खरीद रहा है, नहीं लेके जा रहा है, तो उसको हम क्या करेंगे?
कैश
निपटा देंगे, उसको बेच देंगे।
वो तो करेंगे
हाँ, when asset is sold more than book value, जब एसेट को ज्यादा में बेचा जाता है बुक वैल्यू से, तो क्या एंट्री करोगे? Cash account debit, asset account debit to realisation account.
Book value से ज़्यादा
हाँ, और यहाँ पर when asset is sold less than book value, cash account debit, realisation account debit to asset. मतलब एसेट मान लो दस हजार की है, आपके बैलेंस शीट में दिख रही है, और इसको बेच रहे हैं मान लो बारह हजार में, तो बताओ क्या, क्या एप्लीकेबल हुआ? एसेट आपकी दस हजार की बैलेंस शीट में दिख रही है और आप बेच रहे हो कितने में? बारह हजार, तो मोर देन बुक वैल्यू, तो ये वाली एंट्री करोगे। दस हजार की एसेट है, नौ हजार में बेच रहे हो, तो ये वाली एंट्री करोगे, ठीक है। और जब एसेट दस हजार की है और दस में ही बेच रहे हो, ये वाला, ठीक है। तो ये तीन कंडीशन आपको याद रखनी है। जब एसेट बेचोगे तो ये तीन काम करना है, और जो एसेट बेच नहीं रहे हो उसको क्या करोगे? रियलाइजेशन अकाउंट में डाल दोगे। हाँ, क्लोज तो हर जगह हो रहा है, हर जगह देखो ना, एसेट क्रेडिट हुआ, यहाँ एसेट क्रेडिट हुआ, यहाँ एसेट क्रेडिट हुआ, यहाँ एसेट क्रेडिट हुआ, यहाँ भी एसेट क्रेडिट हुआ, ठीक है। हर जगह एसेट अकाउंट बंद ही हो रहा है, बस यहाँ पे बंद हो रहा है दूसरे वाले को देने के लिए और यहाँ पे बंद हो रहा है बेचने के लिए। आ रही बात समझ में? मान लो ये टेबल है, तो जब मैं टेबल खरीदा था तो table account debit to cash किया था एंट्री पांच हजार रुपए के नाम से। अब ये टेबल बेच रहा हूं तो मैं एंट्री क्या करूंगा? Cash account debit to table, मान लो तीन हजार में बेच रहा हूं, तो जब ये टेबल को बेचूंगा तो टेबल जब आया तो डेबिट किया था, अब टेबल को मैं क्या कर दूंगा? क्रेडिट। मतलब मैंने क्रेडिट करने का मतलब कि टेबल को बेच दिया और मैंने इसके अकाउंट को भी बंद कर दिया, ऐसा है। यहां पर एक नाम लिखा था रियल एसेट्स, रियल एसेट्स रियल एसेट मतलब एक्चुअली जैसे टेबल फर्नीचर कंप्यूटर ये सब क्या रियल एसेट है। जो एक्चुअली है हमारे बिज़नेस में, दिखता है और इसको हम यूज़ भी कर रहे हैं। कुछ एसेट ऐसे होते हैं जो फिक्टिशियस नेचर के होते हैं। किस नेचर के होते हैं? फिक्टिशियस मतलब काल्पनिक, जो होते तो हैं, लेकिन उसकी कोई रियलाइजेबल वैल्यू नहीं होती। जैसे एक एग्जांपल है advertisement suspense account debenture discount on debenture account ऐसे करके आपको कुछ कुछ नाम दिखेगा। ये मैंने पूरा नाम लिखा हुआ है फिक्टिशियस एसेट का। जितने भी फिक्टिशियस एसेट होते हैं, सबका मैंने नाम लिखा हुआ है। तो फिक्टिशियस एसेट जो होता है, उसके खाते को बंद करना है। तो भाई एसेट को जब बंद करोगे तो खाते को तो क्रेडिट करोगे कि नहीं करोगे? Preliminary expense account credit SOPL credit SOPL मतलब स्टेटमेंट ऑफ़ प्रॉफिट लॉस का debit balance credit discount on issue of debenture credit expense on issue of debenture और शेयर क्रेडिट ये एसएच लिखा है मतलब शेयर और डीबी लिखा है मतलब debenture underwriting commission credit other fictitious asset credit मतलब ये सब है ना फिक्टिशियस एसेट है। मतलब आपके बैलेंस शीट में एसेट के नाम से दिख रहे हैं, लेकिन इसकी कोई रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है। मतलब बेचने जाओगे ना, इसका कोई वैल्यू नहीं आएगा। आ रही बात समझ में? और डेबिट किसको करना है? इक्विटी शेयर होल्डर्स को। इक्विटी शेयर होल्डर्स को डेबिट करना है। उसके बाद अभी अपन ने क्या पढ़ा? क्लोजिंग एंट्रीज फॉर एसेट्स अब अपन बात करेंगे closing entries for liabilities when liability taken over अगर कोई लाइबिलिटी को खरीदने वाली जो फर्म टेक ओवर कर लेती टेक ओवर अगर वर्ड आया ना मतलब कौन टेक ओवर कर रहे हैं? ट्रांसफ़र ट्रांसफरी कंपनी ये टेक ओवर कर रही है। तो statutory reserve sundry liability sundry liability मतलब? सन्ड्री लाइबिलिटी मतलब? हाँ? हाँ सन्ड्री लाइबिलिटी मतलब मिसलिनियस लाइबिलिटी उसमें क्रेडिटर आता है बैंक का लोन आता है डिबेंचर आता है, जितनी भी प्रकार की लाइबिलिटी होती है ना, सबका एक नाम दे दिया गया, सबको क्या बोलेंगे? सन्ड्री लाइबिलिटी मतलब कोई एक लाइबिलिटी नहीं है, बहुत सारी लाइबिलिटी का ग्रुप है। और यहाँ पर डेबिट क्या करेंगे? स्टैट्यूटरी रिज़र्व देखना एक चीज़ याद रखना, जब क्वेश्चन आएगा ना तो बैलेंस शीट में आपको रिज़र्व दो टाइप के मिलेंगे। एक मिलेगा स्टैट्यूटरी रिज़र्व और दूसरा मिलेगा आपको जनरल रिज़र्व। दोनों में क्या फ़र्क है? जो स्टैट्यूटरी रिज़र्व होता है ना, ये नया फर्म टेक ओवर करते समय इसको लेके जाता है, ले जाना इसकी मजबूरी है। क्योंकि स्टैट्यूटरी रिज़र्व को कौन बनवाता है मालूम है? लॉ, कानून बनवाता है। तो नया फर्म बनेगा ना तो इस बिज़नेस से उठ के कहाँ चले जाएगा? नए बिज़नेस में चला जाएगा। लेकिन जनरल रिज़र्व जो होता है ना, इसके पैसे को जो शेयर होल्डर्स लोग होते हैं ना पुराने, उसको बांट के खा लेते हैं, क्योंकि कमाई किसकी है? शेयर होल्डर लोगों की है।
जनरल रिजर्व वगैरह जो होता है ना, इसको पुराने शेयर होल्डर खा लेते हैं, लेकिन स्टैट्यूटरी रिजर्व क्या होती है, नई फर्म को टेक ओवर करना ही पड़ता है। हाँ, तो इसलिए देखना यहाँ पर आप लोगों को जब when liability taken over लिखा है, मतलब इसको कौन लेके जा रहा है, ट्रांसफरर, तो ये देखो स्टैट्यूटरी रिजर्व इसके में डाल दिए हम। अब जब मैं जनरल रिजर्व वगैरह की बात करूंगा, ये देखो, तो इसको अपन not taken over वाले कैटेगरी में रखें। आ रही बात समझ में? टेकन ओवर वाले में हम कौन से वाले को डाल दिए, ये उसके साथ जाएगा। लेकिन जनरल रिजर्व वगैरह जो अदर रिजर्व है उसको हम किसमें डाल दिए, not taken over, क्योंकि ये किसका हक है इसमें, पुराने शेयर होल्डर्स लोगों का। तो जब लायबिलिटी टेक ओवर की जाती है तो जितने भी स्टैट्यूटरी रिजर्व है उसको हम क्या करेंगे, डेबिट। सन्ड्री लायबिलिटी को क्या करेंगे, debit to realisation account, to realisation account. और जो लायबिलिटियां टेक ओवर नहीं हो रही है, जो लायबिलिटी को टेक ओवर नहीं किया जा रहा है, तो टेक ओवर नहीं करेंगे तो क्या होगा, जिन लायबिलिटी को नया फर्म टेक ओवर नहीं करेगा तो क्या होगा, या तो उनका पेमेंट हो जाएगा। देखो ये लिखा on payment of liability, liability का अगर पेमेंट करेंगे तो क्या एंट्री होगी, सन्ड्री लायबिलिटी अकाउंट डेबिट। अब लायबिलिटी का खाता बंद कर रहे हैं, मतलब लायबिलिटी को क्या करेंगे, debit, liability account debit to bank payment करने पर। On distribution of reserve and surplus to equity share holders, मैं बताया ना जो जनरल रिजर्व वगैरह है वो अब इक्विटी शेयर होल्डर वालों को बांट देंगे, तो बांटने की क्या एंट्री होगी, reserve and surplus account debit to equity share holders. Transfer of provision to realisation account, अगर किसी प्रकार का प्रोविजन वगैरह दिख रहा है आपको तो उसको कहां ट्रांसफर करना पड़ेगा, रियलाइजेशन अकाउंट में। Transfer of provision to asset account, provision account debit to realisation account. ये क्या होता है ये अभी आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, इसको अभी बस इतना याद रखो। रियलाइजेशन अकाउंट को, अ, प्रोविजन को अगर रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे तो क्या एंट्री करेंगे, provision account debit to realisation. और प्रोविजन को अगर एसेट अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे तो क्या करेंगे, provision account debit to, sorry मैं गलत लिख दिया हूं, यहां पर एसेट अकाउंट होगा, यहां पर एसेट अकाउंट होगा, ठीक है। चलो अब ट्रांसफर करेंगे इक्विटी शेयर कैपिटल को इक्विटी शेयर होल्डर अकाउंट में। इक्विटी शेयर कैपिटल को ट्रांसफर करेंगे कहां पे, इक्विटी शेयर होल्डर्स अकाउंट में। इक्विटी शेयर होल्डर से पैसा निकल के कहां चला जाएगा, इक्विटी शेयर कैपिटल से निकल के इक्विटी शेयर होल्डर्स लोगों के पास चला जाएगा। Transfer of preference share capital to preference share holders, मतलब प्रीफरेंस शेयर कैपिटल का पैसा निकाल के प्रीफरेंस शेयर होल्डर्स के अकाउंट में डाल दोगे। अब on receipt of purchase consideration, on receipt of purchase consideration, अब ये मुद्दा है सर परचेस कंसिडरेशन का मतलब क्या होता है। देखो एक नाम सुनने को मिला, परचेस कंसिडरेशन। परचेस कंसिडरेशन उसको बोलते हैं क्रय प्रतिफल हिंदी में। क्या होता है, एक कंपनी होती है उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसफरी कंपनी, और एक कंपनी होती है उसको क्या बोलते हैं, ट्रांसफरर कंपनी। दो कंपनियाँ हैं, एक है ट्रांसफरी कंपनी और दूसरी है ट्रांसफरर। तो ट्रांसफरी कंपनी, अब सीधी सी बात है, आप किसी से कुछ खरीदोगे तो उसको कुछ पे करोगे कि नहीं, ये तो दुनिया का दस्तूर है। तो अगर ट्रांसफरी कंपनी ट्रांसफरर कंपनी के बिजनेस को खरीद रही है, ट्रांसफरी कंपनी ट्रांसफरर कंपनी के बिजनेस को क्या कर रही है, खरीद रही है, तो इसके बदले ट्रांसफरी कंपनी को ट्रांसफरर कंपनी को कुछ पैसा देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? तो ये जो अमाउंट देना पड़ेगा उस अमाउंट को बोलते हैं परचेस कंसिडरेशन। अकाउंटिंग की भाषा में उस अमाउंट को क्या बोलते हैं, परचेस कंसिडरेशन। अब परचेस कंसिडरेशन कौन किसको देता है? ट्रांसफरी कंपनी ट्रांसफरर कंपनी को देगी परचेस कंसिडरेशन। अब परचेस कंसिडरेशन कैसे देगी, कैसे देगी? In the form of cash, पैसा दे सकती है। In the form of equity share, in the form of, in the form of debentures. मतलब ये कंपनी, ये कंपनी जो है, ये कंपनी इसके, इस कंपनी को खरीद रही है, तो उसको क्या देना पड़ेगा, परचेस कंसिडरेशन। अब परचेस कंसिडरेशन देना है तो या तो उसको कैश दे देगी, नकदी ये लो पैसा रखो। अगर कंपनी पैसा नहीं दे रही तो क्या दे देगी, इक्विटी शेयर दे देगी। मतलब इस कंपनी का इस कंपनी में अब शेयर खरीदा गया। इक्विटी शेयर नहीं देगी तो क्या दे देगी, प्रीफरेंस शेयर। अगर ये, ये तीनों नहीं दे रही तो क्या दे देगी, डिबेंचर। कभी कभी सबका मिक्स भी दे देती है, कभी कभी क्या कर देती है, इन सबका मिक्स भी दे सकती है। तो ये जो अमाउंट दे रही है ना, पर कौन सी company, transferee company transferor company को, उस अमाउंट को बोलते हैं परचेस कंसिडरेशन। पूरी एक क्लास लगेगी मेरे को सिर्फ परचेस कंसिडरेशन की कैलकुलेशन सिखाने के लिए। परचेस कंसिडरेशन की कैलकुलेशन सिखाने के लिए मेरे को पूरी एक क्लास लगेगी, क्योंकि क्वेश्चन जब सॉल्व करोगे ना तो क्वेश्चन में डिटेल लिखा रहता है, उस डिटेल को पढ़ के पहले आपको तो परचेस कंसिडरेशन की कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। ठीक है, अब परचेस कंसिडरेशन आप कैलकुलेट कर लिए, परचेस कंसिडरेशन आपने कैलकुलेशन कर लिए। अब ट्रांसफरी कंपनी क्या करेगी? Transferee company account debit to realisation account. और अब परचेस कंसिडरेशन प्राप्त होने पर क्या एंट्री करोगे? Share in transferor company, debenture in transferor company या फिर बैंक। मैं बोला ना शेयर्स मतलब आपको क्या क्या मिल रहा है? इक्विटी शेयर्स भी मिल सकता है और डिबेंचर भी मिल सकता है। डिबेंचर के नाम से तो अलग से लिखा हुआ है मैंने। शेयर्स में प्रीफरेंस शेयर, इक्विटी शेयर दोनों मिल सकता है और डिबेंचर भी मिल सकता है और कैश भी मिल सकता है। तो जो जो मिल रहा है आप उसको लिख लो। अच्छा, अब एक बात बताना मेरे को, सिंपल सी बात है। ट्रांसफरी कंपनी ने ट्रांसफरर कंपनी के, क्या हो गया भाई नवाज, ट्रांसफरी कंपनी ने ट्रांसफरर कंपनी के एसेट्स और लाइबिलिटी को खरीदा, उसकी वैल्यू आ रही थी एक करोड़। एसेट्स और लाइबिलिटी की वैल्यू आ रही थी ना कितनी, एक करोड़। ट्रांसफरी कंपनी ने ट्रांसफरर कंपनी के एसेट्स लाइबिलिटी सबको खरीदा, इसकी वैल्यू निकल रही थी एक करोड़। ये वैल्यू कहां से पता चलेगी? रियलाइजेशन अकाउंट से पता चलेगी। ठीक है, ये अमाउंट कहां से पता चलेगी? और परचेस कंसिडरेशन में ये बंदा दे रहा है अस्सी लाख, मतलब अस्सी लाख का सामान पकड़ा रहा है और सामान लेके कितना जा रहा है? एक करोड़ का। एक करोड़ का चीज ले गया और आपको पकड़ाया कितना रुपया? अस्सी लाख का शेयर दे दिया, अस्सी लाख का डिबेंचर दे दिया, अस्सी लाख रुपए कैश दे दिया। तो ये वाले कंपनी का फायदा हुआ कि नुकसान? ट्रांसफरर कंपनी का फायदा हुआ कि नुकसान? चीज जा रही है ज्यादा की और पैसा आ रहा है, सामान आ रहा है कम का, तो बीस लाख का क्या हो गया? नुकसान हो गया। और उल्टा भी तो हो सकता है कि ये दिए हैं एक करोड़ की चीज और मिल गया अपने को कितना, तो इस वाली कंपनी को क्या हो गया? फायदा। तो वही नुकसान फायदे की एंट्री क्या होगी वही चेक करना है। देखो एंट्री नंबर सिक्स देखो, for transfer of realisation profit और loss to share holder account. मतलब अगर आपको फायदा हो रहा है कि नुकसान हो रहा है, realisation account debit to equity share holder, और अगर लॉस हो रहा है तो equity share holder account debit to realisation, entry करना पड़ेगा। ठीक है, ये दो एंट्री क्या होगी ये मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा, ये वाली बता देता हूं, ये वाली एंट्री बाद में बताऊंगा। ये वाली देखो, लिक्विडेशन एक्सपेंसेस क्या होते हैं। लिक्विडेशन एक्सपेंस का मतलब होता है जब कोई कंपनी बंद हो रही है तो बंद होने की जो प्रोसीजर होती है ना उसको लिक्विडेशन बोलते हैं। जब कोई कंपनी बंद हो रही है तो अपन बंद होने की जो प्रोसीजर होती है उसको क्या बोलते हैं? लिक्विडेशन। तो लिक्विडेशन कराने के समय बहुत सारे कंपनियों को खर्चे हो जाते हैं। लिक्विडेशन जब कराना रहता है तो कंपनियों को क्या हो जाता है? खर्चा।
खर्चे हो जाते हैं। तो उन खर्चों को ही बोला जाता है लिक्विडेशन एक्सपेंसेस। जैसे मान लो बिल्डिंग बिक नहीं रही है या बिल्डिंग बिकवाए तो रजिस्ट्री फजिस्ट्री ये दुनिया भर का खर्चा करना पड़ता है। कोई एसेट बिक नहीं रही थी तो आपने एडवर्टीजमेंट करवा दिया, कोई एसेट बिक नहीं रही थी तो आपने दलाल पकड़ लिया, उसको कमीशन दिए। मतलब लिक्विडेशन एसेट्स और लाइबिलिटी को बेचने और पेमेंट करने के लिए आपको बहुत सारे खर्चे हो जाते हैं, उन खर्चों को बोला जाता है लिक्विडेशन एक्सपेंसेस। ठीक है, तो लिक्विडेशन एक्सपेंसेस अगर आपको पेमेंट करना पड़ा तो उसकी एंट्री क्या होगी, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट और transferee company account debit to bank. ठीक है, और bank account debit to transferee company. ये क्या है, जब ट्रांसफरर कंपनी खुद से रियलाइजेशन अकाउंट का, रियलाइजेशन का खर्चा, लिक्विडेशन का खर्चा का पेमेंट कर रही है, जब कौन, ट्रांसफर कंपनी खुद से रियलाइजेशन का खर्चा का पेमेंट कर रही है तो उसका एंट्री क्या करेगी, realisation account debit to bank. कभी कभी रियलाइजेशन, सॉरी लिक्विडेशन का खर्चा कौन कर देता है, ट्रांसफरी कंपनी कर देती है। तो ट्रांसफरी कंपनी कर देगी खर्चा तो transferee company account debit to bank, बाद में अपने को उससे रिकवर करना है bank account debit to transferee company. तो ये वाला आपको कम देखने को मिलेगा, रियलाइजेशन वाला आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। और गिन के इस पूरे चैप्टर में दस क्वेश्चन है भाई, बस ज्यादा ज्यादा बोलूँगा बारह क्वेश्चन बस, उससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं है। लेकिन ये पूरा कॉन्सेप्ट एक दिमाग में रखोगे तब आपसे सवाल बनेंगे, नहीं तो नहीं बनेंगे। ठीक, कुछ कुछ एंट्री में जानबूझ करके नहीं बताया, वो अभी जरूरी नहीं है इसलिए। हाँ फैजल कुछ बोल रहे थे? अगर आप एक चैप्टर उधर छोड़ रहे हो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, तो इसका प्रैक्टिकल भी करके जाओ और इसकी थ्योरी भी करके जाओ। और अगर आप थ्योरी कर रहे हो सिर्फ तो दोनों की थ्योरी करके जाओ। वो तो स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड करता है ना भाई। मेरे को तो थ्योरी ज्यादा कठिन लगती है, मैं अगर अपनी बात बोलूँ तो, क्योंकि थ्योरी में याद करके जाना पड़ता है और प्रैक्टिकल में क्या है, मस्त दिमाग चलता है, तड़ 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 बन जाता है अपना। लेकिन वो डिपेंड करता है सामने वाले के ऊपर। तो मैं ये बोलूँगा डिसीजन आप कब लेना मालूम है, जब इस चैप्टर के क्वेश्चन बनाएँगे उसके बाद। आप पहले चेक कर लेना आपसे बन रहे हैं कि नहीं है, आपको मतलब कितना कंफर्टेबल हो, उसके बाद आप डिसाइड करना थ्योरी करना है कि प्रैक्टिकल। ठीक है, क्योंकि कॉर्पोरेट अकाउंट एक ऐसा सब्जेक्ट है, इसमें मैं बच्चों को 50-50% के कैटेगरी में डिवाइड कर सकता हूं। 50% बच्चे ऐसे हैं जो चाह के भी इस सब्जेक्ट को नहीं समझ पाते, चाह के भी। ये अभी की बात नहीं है, मैं हर बैच की बात बता रहा हूं, हर बैच की, और अपने यहाँ की नहीं, पूरे ओवरऑल सब जगह की बात बता रहा हूं।
पचास परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो इस, ये चैप्टर उनको मतलब मज़ा ही नहीं आता पढ़ के। और पचास परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनको ये चैप्टर, ये ये सब्जेक्ट अच्छा लगता है। तो जिनको ये सब्जेक्ट अच्छा लगता है, बिल्कुल आप लोग प्रैक्टिकल्स की तरफ़ जाओ, क्योंकि सिलेबस बहुत कम है इसका। और जिनको ये सब्जेक्ट अच्छा नहीं लगता है तो बिल्कुल आप लोग थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों करो। थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल मतलब जो जो चैप्टर के प्रैक्टिकल इजी है, उसको तो करो ही, बाकी की थ्योरी लिख करो ठीक है? अब वो पचास परसेंट आप कौन से ग्रुप में हो तो अभी डिसाइड नहीं कर सकता मैं। तो ये हो गया भाई आप लोगों का in the books of in the books of transferor company ठीक है? अब इसके बाद एंट्रीज हम देखेंगे in the books of transferee company in the books of transferee company अब देखना, ये कंपनी जो अपना बिज़नेस बेची थी, इसलिए इसको क्या मिल रहा था? ये कंपनी ट्रांसफरर कंपनी अपना बिज़नेस बेची तो इसको क्या मिला था? परचेस कंसिडरेशन और ये जो कंपनी है ट्रांसफरी कंपनी ये बिज़नेस खरीद रही है तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा? बिज़नेस परचेस अकाउंट देखने को मिलेगा। ठीक है? तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये टॉपिक मैं आप लोगों को नेक्स्ट एपिसोड में कराऊं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अगर बताऊँगा तो आप लोग रिटेन नहीं कर पाओगे। ठीक है? तो ये एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट मैं कल बता दूँगा, लेकिन एक्सप्लेनेशन चालू करने के पहले मैं पहले परचेस कंसिडरेशन आप लोगों को समझाऊँगा, थोड़ा प्रैक्टिकल करोगे तो अच्छा लगेगा। फिर अपन उसके ऊपर ट्रांसफरर कंपनी वाले क्वेश्चंस भी बना लेंगे, फिर मैं ट्रांसफरी कंपनी वाले क्वेश्चन बनवाऊँगा। तो स्टेप बाय स्टेप हम आगे जाएँगे, एकदम से मैं सब चीज़ नहीं बताने वाला, ठीक है? तो अभी मैं क्लास को यहाँ पे रोक रहा हूँ, इतना आप लोग है ना रिवाइज करके आना या जो भी है, और ये सब आप लोगों ने लिखा हुआ है ना, मैं पहले से पीडीएफ भेज दिया था आप लोगों को, ठीक।